काफी समय से ईवीएम मशीनों को लेकर कई गंभीर आरोप लगते रहे हैं। इसी संदर्भ में स्पेस एक्स के प्रमुख टेक टाइकून एलन मस्क ने एक बार फिर कहा कि ईवीएम मशीनों अच्छी नहीं है। एलन मस्क ने पुनः कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वेटिंग मशीनों को बहुत आसानी से हैक किया जा सकता है। उन्होंने पारदर्शिता के लिए केवल बैलेट पेपर से चुनाव कराने का सुझाव दिया है। उन्होंने यह स्पष्ट किया कि वह एक तकनीकी विशेषज्ञ है और इसी कारण यह बात कर रहे हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति चुनावों में डोनाल्ड ट्रंप के लिए प्रचार करने वाले एलन मस्क ने दो दिन पहले पेंसिल्वेनिया को फिलाडेल्फिया में हुए एक सार्वजनिक सभा में ये टिप्पणी किया है। हालांकि एलन मस्क ने हमेशा से ईवीएम के काम करने पर संदेह व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि ईवीएम में पुराने माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जा रहा है, जिससे इन्हें हैक करना बहुत आसान है और यह बात उन्होंने एक तकनीकी विशेषज्ञ के रूप में जुलाई में ट्वीट की थी। 2017 में सीनेट इंटेलिजेंस की जांच में भी यह बात सामने आई थी, जिसमें बताया गया था कि एक उम्मीदवार को जीत दिलाने के लिए ईवीएम को फिर से प्रयोग किया जा सकता है। एलन मस्क ने अमेरिका में चुनावों में पोस्टल बैलेट सहित किसी भी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग प्रणाली का उपयोग न करने की कड़ी मांग की है। उन्होंने कहा कि ईवीएम को बहुत आसानी से हैक किया जा सकता है, खासकर सरकार द्वारा उपयोग किया जाने वाले सॉफ्टवेयर को भी बहुत आसानी से हैक किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि उन्हें कंप्यूटर पसंद है, लेकिन कंप्यूटरों में वोटिंग टैबुलेशन नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि ईवीएम में उपयोग किया जा रहा है सॉफ्टवेयर की गुणवत्ता अच्छी नहीं है। उन्होंने कहा कि चुनावों में केवल पेपर बैलेट का उपयोग किया जाना चाहिए और हर व्यक्ति को सीधे पोलिंग बूथ पर जाकर लाइन में खड़े होकर वोट डालना चाहिए। कुल मिलाकर ईवीएम के जरिए भारत में आम चुनावों के संचालन को लेकर चारों ओर संदेह उठ रहा है, जिसके चलते हाल ही में एलन मस्क की टिप्पणियों के फिर से चर्चा का विषय बना दिया है। मस्क अपनी स्थिति को मजबूत तरीके से व्यक्त कर रहे हैं कि चुनावों का संचालन ईवीएम के माध्यम से नहीं बल्कि पारदर्शिता के लिए बैलेट प्रणाली के जरिए किया जाना चाहिए।